हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Delhi Police constable exam 2023 के 29 नवंबर के Second Shift में पूछे गए प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। इस शिफ्ट के दोस्तों क्वेश्चंस के लेवल की बात करें तो मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस आपके Second Shift में आए हुए हैं। फर्स्ट शिफ्ट की अपेक्षा दोस्तों इस शिफ्ट में यानी Second Shift में क्वेश्चन थोड़ा सा टफ पूछे गए हैं। तो चलिए दोस्तों आज के 29 नवंबर के Second Shift में पूछे गए प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन जो कि Second Shift में पूछा गया, अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ? करंट का क्वेश्चन है दोस्तों, राइट आंसर होगा दक्षिण अफ्रीका। जो लोग दक्षिण अफ्रीका पे अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। पहले सेट में भी दोस्तों टी ट्वेंटी से पूछा गया था, थोड़ा बैक से था, इस बार करंट से क्वेश्चन उठाया गया है। अगला क्वेश्चन जो कि Second Shift में पूछा गया, एशिया में पहली बार ओलंपिक कब और कहाँ आयोजित किया गया? उन्नीस सौ चौंसठ टोक्यो जापान आपका राइट आंसर होगा। जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि एशिया में पहली बार ओलंपिक कब और कहाँ आयोजित हुआ? उन्नीस सौ चौंसठ में टोक्यो जापान में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, प्लाज्मोडियम की खोज किसके द्वारा की गई थी? राइट आंसर होगा चार्ल्स लेवेरन। जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, डांगी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? राइट आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। जो लोग हिमाचल प्रदेश पे अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। दोस्तों थोड़ा थोड़ा सा ध्यान देंगे यहाँ पे, लोक नृत्य से लगता है कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा, जितने भी लोक नृत्य मनाए जाते हैं सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन जो कि पूछा गया दोस्तों Second Shift में, स्किल इंडिया की शुरुआत कब हुई थी? राइट आंसर होगा 15 जुलाई 2015। 15 जुलाई 2015। जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, पीवी सिंधु ने किस ओलंपिक में रजत पदक जीता था? तो रियो ओलंपिक 2016, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, कालबेलिया नृत्य, यहाँ से दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बराबर उठ रहे हैं, आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए दोस्तों। कालबेलिया गुलाबो सपेरा से पूछा गया था, अब यहाँ कालबेलिया फिर कालबेलिया से दो क्वेश्चन आए हुए हैं, यानी ट्रेंड को समझने का प्रयास कीजिए। कालबेलिया नृत्य किस राज्य से संबंधित है? राजस्थान राज्य से संबंधित है। जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, द रेनबो पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? करेक्ट आंसर रस्किन बॉन्ड होगा। क्या? रस्किन बॉन्ड। अगला क्वेश्चन, व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन का पहला सत्याग्रही कौन था? ये पूछा गया क्वेश्चन है। राइट आंसर होगा विनोबा भावे। कौन? विनोबा भावे। जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन भी दोस्तों यही से संबंधित है, कालबेलिया नृत्य राजस्थान जो गुलाबो सपेरा, ट्रेंड में एक ही क्वेश्चन दोस्तों आपके यहाँ पे दो बार पूछा गया और पहले भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्वेश्चन है दोस्तों, सपेरा जनजाति द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो कालबेलिया नृत्य है। दो क्वेश्चन आज एक ही क्वेश्चन के दोस्तों टॉपिक से, यानी कि एक ही जगह के दोस्तों राजस्थान राज्य से ही पूछे गए हैं, जो कि हमारा दोस्तों कालबेलिया नृत्य से संबंधित है।
अगला क्वेश्चन, लोधी वंश के समय की इमारतें किस आकृति की थी? राइट आंसर होगा चौकोर और अष्टकोणीय। अगला क्वेश्चन, पंडित दीनदयाल उपाध्याय उन्नत कृषि शिक्षा योजना कब शुरू की गई? 2016 आपका करेक्ट आंसर होगा। जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, जो कि Second Shift में पूछा गया, Three men in a boat पुस्तक के लेखक हैं तो दोस्तों जेरोम के जोरोम आपका राइट आंसर होगा। जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, जो कि आज के Second Shift में पूछा गया क्वेश्चन है, स्वतंत्रता दिवस पर होने वाली परेड किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक बार पूछा जा चुका है, रिपीटेड क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए दोस्तों। संस्कृति मंत्रालय इसका राइट आंसर होगा। जो लोग उस शिफ्ट का दोस्तों एनालाइज किए होंगे उनका एक आंसर दोस्तों बिल्कुल इजी सा था, सही हो गया होगा। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद न्यायिक समीक्षा की शक्ति देता है? तो आर्टिकल थर्टीन है। जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं दोस्तों जो अप्लाई नहीं किए हैं लेकिन बराबर एनालाइज कर रहे हैं, एनालिसिस इसका कर रहे हैं, इसको बराबर देख रहे हैं, उनका दोस्तों ईजी तरीके से ही सही हो गया होगा। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं आप लोग जानते हैं कि जो रिपीट हो रहे हैं या सेम टॉपिक से उनके इर्द गिर्द और क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन, छठ पर्व कहाँ पर मनाया जाता है? अब देखें दोस्तों तो करंट का क्वेश्चन है, हाल ही में छठ पर्व मनाया गया है, उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड राज्य में मनाया जाता है। अब यहाँ पे ऑप्शन क्लियर करता है कि आपके ऑप्शन में क्या दिया गया था। अगला क्वेश्चन, कबड्डी खेल में अधिकतम कितने खिलाड़ी होते हैं? तो टोटल अधिकतम बारह खिलाड़ी होते हैं। अधिकतम की बात की जाए तो बारह खिलाड़ी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, थोड़ा सा कॉमन सेंस यहाँ पे लगाइए, राजस्व घाटा क्या है? तो दोस्तों जब कोई चीज़ व्यय यानी जो व्यय होती है, हमारा खर्च होता है, वो आय से अधिक होता है तो वो घाटे में जाता है। अब ऑप्शन क्लियर करता है दोस्तों कि व्यवसाय कोई और शब्द दिया दिया जाए, यहाँ पे ऑप्शन किसी और तरह से दोस्तों थोड़ा सा स्ट्रांग वर्ड डाल दिया जाए, तो कॉमन सेंस लगा के दोस्तों ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने होते हैं। यहाँ पे हमारा हमने आंसर लिखा दोस्तों, जब व्यय आय से अधिक होता है तो उसे राजस्व घाटा कहा जाता है। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि आज के Second Shift में पूछा गया। क्वेश्चन देखिए दोस्तों, थोड़ा सा ट्रेंड इसका, भारत के चौथे मुख्य चुनाव, प्रथम नहीं पूछा गया, चौथे पूछा गया। भारत के चौथे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? डॉक्टर नागेंद्र सिंह आपका राइट आंसर होगा। जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि Second Shift में पूछा गया, आयोडीन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो घेघा रोग, जिसे गायटर गायटर के नाम से भी जाना जाता है। घेघा रोग आप लोग इतना तो जानते होंगे दोस्तों, गायटर इसे कहा जाता है, आयोडीन की कमी से होने वाला रोग है। लगभग सभी लोगों का ये क्वेश्चन सही गया होगा। अगला क्वेश्चन, चंदेल वंश ने कहाँ पर शासन किया था? तो जेजाक भुक्ति क्षेत्र बोलते हैं दोस्तों, ये आपका करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि Second Shift में पूछा गया, मुगल काल में कर लेने वाले को क्या कहते थे? तो जमींदार के नाम से जाना जाता है। क्या? जमींदार। जो लोग इस ऑप्शन पे अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। लास्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों जो कि Second Shift में पूछा गया क्वेश्चन था, भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ उनतालीस में किसका उल्लेख है? तो ध्यान से समझने का प्रयास कीजिए दोस्तों, ये ऑप्शन छोटा भी बनाया जा सकता है। कुछ रिट जारी करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय को शक्तियां प्रदान करता है आर्टिकल 139। तो ये थे दोस्तों वो सारे प्रश्न जो कि 29 नवंबर की Second Shift में पूछे गए। हम लोगों ने इनको अच्छी तरह से सॉल्व करने का प्रयास किया। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.